क्या अंजू ने नसरुल्लाह को धोखा दे दिया? क्या पाकिस्तान अंजू किसी मकसद की वजह से गई थी? नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। ये सवाल इसलिए बन रहे हैं क्योंकि अब खबरें सामने आ रही हैं कि नसरुल्लाह का रो रो कर बुरा हाल हो गया है, वो भी इसलिए क्योंकि अंजू उन्हें छोड़कर चली गई। पहले तो बातें यहाँ पर देखी गई, खुद नसरुल्लाह कहते हुए नजर आए कि अंजू भारत इसलिए गई है क्योंकि उनका वीज़ा खत्म हो गया है और वीज़ा बढ़ाने में समय लग रहा है। इस बीच ये भी कहा गया कि अंजू अपने जो दो उनके बच्चे हैं, अपने दोनों बच्चों को वापस लेने के लिए और पुराने पति अरविंद को तलाक देने के लिए वो भारत वापस लौटी हैं और ये प्रक्रिया जैसे ही पूरी हो जाएगी वो पाकिस्तान वापस लौट जाएंगे। लेकिन देखा जाता है कि भारत में रहते हुए अंजू कई बड़े-बड़े बयान देती हुई नजर आती हैं। एक तरफ कहती हैं कि पाकिस्तान में भारत की तारीफ होती है, दूसरी तरफ कहती हैं कि उन्होंने कोई भी धर्म परिवर्तन नहीं किया है, वो आज भी ईसाई हैं, वो इसी धर्म को मानती हैं। साथ ही साथ कहती हैं कि उन्हें अपने दोनों बच्चों से बहुत प्यार है और वो अपने दोनों बच्चों के ही साथ रहना चाहती हैं। वहीं तीसरी तरफ अपने पुराने पति से भी बातचीत करती हैं। इन बातचीत में तलाक से जुड़े हुए कोई बात नहीं आती है। वहीं अरविंद खुद यहाँ पर मीडिया के सामने कहते हुए नजर आते हैं कि अगर उनके दोनों बच्चे चाहेंगे तो हम समझौता करने के लिए भी तैयार हैं। जब पूरा मामला भारत में सुलझता हुआ नजर आ रहा है तो अंजू वापस कैसे जाएगी? इसी वजह से पाकिस्तान में नसरुल्लाह को ताने झेलने पड़ रहे हैं। लोगों का ये कहना है कि नसरुल्लाह को धोखा देकर भाग गई अंजू, नसरुल्लाह का इस्तेमाल अंजू ने किया। ये कहा जा रहा है कि नसरुल्लाह किसी, अ, गलत हाथों में पड़ गया, जिसके बाद जो अंजू को खुद छोड़ने आए थे बॉर्डर पर कि, अ, आप जाइए और वाघा बॉर्डर के जरिए वो भारत में वापस आई थी, तब भी रो रहे थे कि वो अंजू से बिछड़ रहे हैं। लेकिन अब उनके ये आंसू इस तरीके से निकल रहे हैं कि उन्होंने धोखा खाया है। क्या वाकई नसरुल्लाह को अंजू ने धोखा दे दिया है? क्या कुछ लगता है आपको? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।